हेलो, वेलकम, लेट्स डिसक्स क्लास इलैब एन मिसलेनियस एकससाई चाप्टर टू, कोशन नमबर थ्री, तो कोशन है, फाइंड दोमेन ओफ फॉंक्शन एफ एक्स स्कॉर प्लस दिवाइड़ेड़ बई एक्स स्कॉर माइनस 8x प्लस 2n, तो चलिए चल कर करते हैं इस कोश हैं कि हमें यह फंक्शन दिया हुआ है और हमें इसे थोड़ा सा फेक्टराइज करना पड़ेगा, यह जो है निम्रेटर है और यह क्या है डिनोमेनेटर है, तो हम लोग डिनोमेनेटर को थोड़ा सा फेक्टराइज करके लिखेंगे, तो यहां फेक्टराइज करते हैं हम तो हमें क्या मिलता है x square minus 8x plus 12 तो हमें क्या करना होता है इस 8x को break करना होता है ऐसे कि वो multiply करके 12 आए ठीक है तो मैंने break कर दिया इसे minus 6x minus 2x इस 8x को कैसे break कर दिया minus 6x so minus minus plus तो minus 8x हो गया और 6 to 12 ओके समझा रहा है और इसमें से x को common लिया तो x minus 6 और यहां जे 2 को common लिया तो x minus 6 तो हमें यहां पर x का 2 value मिल गया एक मिल गया x minus 2 और x minus 6 तो x का 2 value मिला 2 और 6 अब कभी भी तो इसे factorize किया तो क्या मिल गया x minus 2 और x minus 6 ठीक है अब दिखिए यहां कभी भी x का value जो होगा वो 2 नहीं हो सकता है और यहां x का value 6 नहीं हो सकता है क्योंकि something by कुछ भी जो होता है उसके नीचे जब 0 हो जाता है अगर 2 लिया तो 2 minus 2 क्या हो गया? 0 हो गया तो कुछ भी 0 जो होता है वो not define होता है ठीक है? उस तरह से fx का value ही नहीं मिलेगा तो इसलिए हमें इसका domain मतलब x का value क्या हो लेना होगा? x का value जो लेना होगा वो क्या लेना होगा? 2 और 6 को नहीं लेना होगा यही ना 2 और 6 को नहीं लेना होगा तो हमारा domain क्या निकल गया? हमारा domain जो निकल गया? वो क्या निकल गया? सारा number तो ले सकते हैं मैंस की सारा real number ले सकते हैं लेकिन इसमें से minus कर दिया किसको 2 और 6 को क्यों minus किया समझ आ रहा है क्योंकि 2 और 6 को जब हम लोग रखेंगे तो वो not define हो जाएगा function निकलेगा ही ने इसलिए 2 और 6 को minus कर दिया तो हमारे domain हो गया real number में इसे minus कर दिया 2 और 6 को hope समझ आ रहे हैं कि वीडियो अच्छा लगता है तो like कीज़ शेर कीज़ अपने दोस्तों के साथ जादा सो जादा वीडियो को और playlist बनी हुई एक class 11 के चाकर देख सकते हैं playlist में thank you thanks for watching